दोस्तों, हमने बहुत बार डिस्कस किया है कि कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए, किस पर्टिकुलर मार्केट में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, पर हमने कभी ये डिस्कस नहीं किया है कि कहाँ इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, किस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी से, किस पर्टिकुलर मार्केट से हमें दूर रहना चाहिए, वो हम इस वीडियो में जानेंगे। तो हमारा पहला case scenario है, आपको उस मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए जिस मार्केट में हैपनिंग नहीं हो रहा है। मतलब उस मार्केट में नए जॉब्स क्रिएट नहीं हो रहे हैं, नए अपार्टमेंट, नए बिल्डिंग्स डेवलप नहीं हो रहा है, नए नए बिजनेस शुरू नहीं हो रहा है। आपको उस मार्केट से, उस एरिया से दूर रहना है। हैपनिंग का स्पेसिफिकली मतलब ये है, एक ऐसा एरिया जहाँ सिमिलर टाइप्स के दुकान है। फॉर एग्जाम्पल, आप एक ऐसे मार्केट में जाते हो जहाँ सारे दुकान बुक्स बेचते हैं, सारे शोरूम बुक्स का शोरूम है, दैट मीन्स वो मार्केट हैपनिंग हो रहा है। और आप भी उस मार्केट में एक नया बुक शोरूम खोलते हो तो आपका भी दुकान चलेगा। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है हैपनिंग का। सेम चीज अप्लाई होता है प्रॉपर्टी बाइंग एंड सेलिंग में। अगर किसी एरिया में प्रॉपर्टी बाय एंड सेल नहीं हो रहा है, मार्केट ग्रो नहीं कर रहा है, दैट मीन्स वो मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है और आगे भी नहीं करेगा। आपको उस पर्टिकुलर मार्केट से दूर। सेकेंड चीज आप नोटिस करो, वो मार्केट बहुत पॉपुलर हो गया है, दैट मीन्स वो मार्केट ग्रो नहीं करेगा आने वाले टाइम पे। अगर ग्रो करा भी बहुत कम मात्रा में। पॉपुलर चीज़ ज़्यादा ग्रो नहीं करता, ये फिक्स्ड है दोस्तों, ये फिक्स्ड है। जो मार्केट पॉपुलर नहीं है, जो टूटा फूटा है, या फिर जो मार्केट जस्ट ग्रो कर रहा है, वो मार्केट आपको मैक्सिमम प्रॉफिट दिला सकता है। क्योंकि दोस्त, real estate की दुनिया में लोकेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पॉपुलर मार्केट में मैक्सिमम ग्रोथ नहीं मिलता, आपको नुकसान झेलना पड़ सकता है। साथ में प्रॉपर्टीज़ का प्राइस भी बहुत हाई रहता है पॉपुलर मार्केट में, इसलिए पॉपुलर मार्केट में इन्वेस्ट करना आई थिंक सही नहीं होगा। आपको एक ऐसा मार्केट ढूंढना होगा जो पॉपुलर होने वाला है अगले कुछ सालों के अंदर, ना कि जो पॉपुलर हो चुका है। एवरेज लोग पॉपुलर जगह पे इन्वेस्ट करते हैं, वो इन्वेस्ट करते हैं सिक्योरिटी पर्पस के लिए, ये मार्केट इंप्रूव कर चुका है, इस मार्केट का वैल्यू बहुत ज़्यादा है तो हम यहाँ इन्वेस्ट करेंगे। पर अल्टीमेट लोग उस मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं जो पॉपुलर होने वाला है, क्योंकि जो इन्वेस्टमेंट लोगों को पता चल गया है, न्यूज़पेपर में आ गया है, वह इन्वेस्ट करके कुछ फायदा नहीं होगा, आपको जस्ट थोड़ा ही प्रॉफिट मिलेगा। आप मैक्सिमम प्रॉफिट कमाना चाहते हो तो आपको पॉपुलर मार्केट से दूर रहना होगा। ये फैक्ट है दोस्तों, ये फैक्ट है। आपको कभी भी क्राउड को फॉलो नहीं करना है, अगर करोगे तो आप क्राउड बन जाओगे, भीड़ का एक हिस्सा बन जाओगे, आप टॉप वन परसेंट नहीं बन पाओगे। आपको पॉपुलर मार्केट से दूर रहना है। नेक्स्ट थिंग आप नोटिस करो कि मार्केट का ग्रोथ पोटेंशियल कितना ज़्यादा है। एक ऐसा मार्केट है जो ग्रो कर सकता है। फॉर एग्जांपल मान लो गवर्नमेंट कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहा है, मे बी हाईवे या फिर नया रोड बनाने जा रहा है, जिससे वो मार्केट इंप्रूव कर सकता है, या फिर उस मार्केट के पास कुछ ऐसा एरिया है जो खाली पड़ा है, दैट मीन्स वह फ्यूचर में बिल्डिंग बन सकता है, वो मार्केट ग्रो कर सकता है।
अगर आप एक ऐसा मार्केट देखते हो जिसके आसपास कोई भी खाली जगह नहीं है, वो मार्केट ग्रो नहीं करेगा, ये मान लेना। ऐसा देखा गया है जो मार्केट, जिस मार्केट के आसपास खाली जगह रहता है वो मार्केट जल्दी से ग्रो कर जाता है, वह बिल्डिंग बनता है और मार्केट ग्रो करता है, प्रॉपर्टीज का प्राइस उस मार्केट में बढ़ता है। तो देखना उस मार्केट का ग्रोथ पोटेंशियल कितना ज़्यादा है एंड देन इन्वेस्ट करना। नंबर फोर पर आप देखो जो जो प्रॉपर्टी लिस्टेड है उस मार्केट में, उस पर्टिकुलर मार्केट में क्या वो सेल हो रहा है तीन से छः महीने के अंदर। अगर आप देखते हो कि प्रॉपर्टी बहुत दिन तक लिस्टेड है पर सेल नहीं हो रहा है, दैट मीन्स उन प्रॉपर्टीज में या फिर उन मार्केट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम जरूर है। मे बी उस मार्केट में बायर नहीं है इसलिए प्रॉपर्टी बिक नहीं रहा है, या फिर कोई दूसरा झमेला है, आपके ढूंढ के बाहर निकालना होगा। ये इंफॉर्मेशन आपको मिल सकता है उस एरिया के एजेंट्स के पास। आप उनके पास जाओ और देखो, रिसर्च करो कि प्रॉपर्टी कितना देर लिस्टेड पड़ा है और क्यों बिक नहीं रहा है। आपको अंदाजा मिल जाएगा कि मार्केट कितना अच्छा है और क्यों प्रॉपर्टी बिक नहीं रहा है। एंड देन आप अपना इन्वेस्टमेंट डिसीजन सिलेक्ट कर सकते हो एंड देन उसके मुताबिक इन्वेस्ट कर सकते हो। एंड लास्ट आप देखो दोस्तों, आपको एक ऐसा प्रॉपर्टी नहीं खरीदना चाहिए जो प्रॉपर्टी फ्रेश कंडीशन में है, जो प्रॉपर्टी नया बना है। अगर आप ऐसा प्रॉपर्टी खरीदोगे तो आपको ज़्यादा पैसा देना होगा उस प्रॉपर्टी को परचेस करने के लिए। दैट मीन्स आप खरीदते वक्त लॉस में रन कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, आप एक प्रॉपर्टी खरीदते हो जो मान लेते हैं पचास लाख का है, उसका मार्केट वैल्यू पचास लाख है, तो प्रॉफिट क्या कमाओगे? उस प्रॉपर्टी को आपने मैक्सिमम प्राइस देकर खरीदा है तो प्रॉफिट क्या कमाओगे? आप उस प्रॉपर्टी को अबाउट फोर्टी लाख या फिर फोर्टी फाइव लाख के अंदर खरीदना है, तभी आपको प्रॉफिट मिलेगा। हमेशा ये याद रखना, आपका प्रॉफिट तब बनता है जब आप उस प्रॉपर्टी को खरीदते हो, ना कि जब आप उसे बेचते हो। तो आपको चकाचक फ्रेश कंडीशन प्रॉपर्टी से दूर रहना है, एज अ बिगिनर उस प्रॉपर्टी से दूर रहना है और ऐसा प्रॉपर्टी ढूंढना है जो प्रॉपर्टी रिपेयरेबल हो, जो प्रॉपर्टी इंप्रूवेबल हो, तभी आपका प्रॉफिट मिलेगा। तो दोस्तों, आपको उस मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए जिस मार्केट में हैपनिंग नहीं हो रहा है, जो मार्केट बहुत पॉपुलर है और जिस मार्केट में ग्रोथ नहीं दिख रहा है, ग्रोथ का ऑप्शन नहीं है उस मार्केट में। साथ में जो प्रॉपर्टी बहुत दिन से लिस्टेड है, वो तीन से छह महीने तक लिस्टेड है, उस प्रॉपर्टी से आपको दूर रहना है और फ्रेश कंडीशन प्रॉपर्टी में आपको इन्वेस्ट नहीं करना है, नहीं तो आपको नुकसान झेलना पड़ेगा। तो ये पांच case scenario है, आपको इन पांच case scenario से दूर रहना है अगर आप प्रॉफिट कमाना चाहते हो तो। एज अ बिगिनर आप प्रॉफिट कमाना चाहते हो तो। होप दोस्तों ये वीडियो आई ओपनर होगा। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक अच्छे यूनिक टॉपिक के साथ।